क्रिया कलाप 3 गाल की कोशिकाओं का अवलूकन यह क्रिया कलाप सिक्षक की उपस्थिती में ही करें गाल की अंदर की सता को आइसक्रीम के चम्मस से खुरच कर स्लाइट पर फैलाएं ध्यान रहें कि गाल को कठोरता से न खुरचें स्लाइट पर पानी की एक बून डाली इसके बाद दो बून लाल सयाही या आलता या सेफरनीन के तनु घोल की डाली और कवर स्लिप लगाएं फिर सुक्षम दर्सी के निम्न आवर्धन से चित्र देखें एवं बनाएं गाल की कोशिकाओं इवं पत्ती की कोशिकाओं में क्या क्या समानताएं हैं कोशिकाओं देखने के लिए हमें अक्सर सुक्षम दर्सी की मदद लेनी पड़ती हैं मगर नीम्बू संत्रा जैसे फलो में रज भरा एक छोटा भाग मचली और मुर्गी के अनिशेचित अंडे इत्यादी कोशिकाओं हैं जिने हम बिना सुक्षम दर्सी से भी देख सकते हैं यहां तरह तरह की कोशिकाओं को चित्रा नुसार दर्शाया गया है इन कोशिकाओं में आपको किस-किस प्रकार के अंतर दिखाई दिये या आश्चरी की बात है कि इतने अंतर के बावजूद चाहे एक कोशिकी जीवों या बहु कोशिकी है इनमें सारी मूल जैविक्रियाएं पोशन, श्वसन, प्रजनन, उत्सरजन, आदि कोशिका में चलती रहती है बहु कोशिकी जीवों में अलग-अलग कोशिकाएं या कोशिकाओं के समूँ आपसी समन्वे से जैविक्रियाओं को संपन्न करते हैं